इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है राज़त सुप्रिमो लालु यादव जेल से बाहर आने वाले है चारा घोटाले से जुड़े मामलों में एक साल से ज्यादा समय से जेल की सजा काट रहे आरजेडी सुप्रिमो लालु प्रिशाद यादव को अज्जारकन हाई क कोट ने जमानत दे दी है इस खबर के साथ ही बिहार से दिल्ली तक लालु के समर्थकों में खुशी की लहर दोड़ गई है दुमका कोशागार के गवन के मामले को लेकर इससे पहले भी लालु की जमानत पर कई बार सुनवाई हो चुकी है चारा घोटाले के मामले में दु जारकंड हाई कोट में जस्टिस अपरेश सिंग की अदालत ने दुमका कोशागार मामले में सुनवाई के बाद आर जेडी प्रमुक को जमानत देने का फैसला सुनाया अदालत में केस नंबर आर सी 38 मामले की आत सुनवाई हुई दुमका कोशागार से 3 करोन रुपे से ज् दी जा चुकी है आपको बता दे कि दुमका कोशागार से अवैत निकासी के मामले में लालु यादव की जमानत याचका पर इससे पहले भी कई बार सुनवाई हो चुकी है लेकिन उन्हें कोट से कोई राहत नहीं मिल पाई थी गौर तलब है कि बीते दिनों पिता लालु धिनने की खबर आई रागनी अचार्य ने चोशल मीडिया के जरिये कहा था की रमजान के महिने में वह अपने पिता की रिहाई के लिए रोजा रखेंगी इसके बाद लालू के बड़े बैटे तेश्पताव यादव ने पिताव की जल से जल में रिहाई के लिए नवरात के मौके पर देवी पूजा शुरू थी इसकी अलावा लालू के छोटे बेटे और बिहार के पूर्व डिप्टी सियम तेजश्वी यादव भी देवगर पहुंचे बताया गया की जारकंड में मदुपूर विधानसवा सीट पर हो रहे उप्चुनाओं में प्रचार के लिए पहुंचे तेजश्वी ने बाबा उनकी तबियत जाधा खराब होने पर उने राची से चार्टर प्लेन से दिल्ली ले जाया गया था फिलहाल दिल्ली के एम्स में डॉक्टर राकेश यादव की देखरेक में उनका एलाज किया जा रहा है उनकी देखरेक में दिल्ली एम्स की एक टीम लगी हुई है जानकार मामलों में सजा सुनाई गई है देव घर के एक चाइबासा के दो और दुमगा के मामले में निचलिया दालत से सजा दी गई है जिसमें तीन मामलों में उन्हें जमानत मिल चुकी है या चौता मामला है जिसमें आज राची हाई कोट से उन्हें जमानत मिल गई इस मामले में बेल मिलते ही या साफ हो गया कि राज़त सर्प्रिमो अब जेल से रिया हो जाएंगे?